Good morning class fifth subject है बच्चों आपका हिंदी रिमझिम। और आज से आपका रिवीजन स्टार्ट है और जहाँ तक आपका चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक आपका कंप्लीट हो चुका है तो यहीं तक आपका जो जो एनुअल एग्जामिनेशन है उसमें क्वेश्चन आपके आएँगे। तो चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक आएँगे, उसके बाकी के आप रहने दीजिएगा। ओके तो आज से हम चैप्टर नंबर थर्टीन से रिवीजन स्टार्ट आपका कर रहे हैं बच्चों। तो जहाँ से आपको रिवीजन स्टार्ट करा रहे हैं, उसको ध्यान से आप पढ़िएगा। हो सकता है एनुअल एग्जामिनेशन में यही क्वेश्चन आपके आए, ठीक है ना? तो ध्यान से इनको पढ़िएगा। तो यहाँ पे देखिए, आज आपको इनको जो मैं प्रश्न बता रही हूँ, इनको आपको याद करना है, ठीक है ना? अपनी कॉपी से या आप इस पार्ट को पढ़ के इन क्वेश्चनों को याद कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, सच राजम बड़ा बहादुर लड़का है, स्वामी को क्यों लगा कि दादी ने यह बात उसे खुश करने के लिए कही? फिर क्वेश्चन नंबर टू देखिए, मेडल से चूड़ियाँ बनवा लेने पर दादी ने बुआ को महामूर्ख क्यों माना? सब पाठ में आपको, अगर आप पाठ इसका पढ़ेंगे तो सारा आंसर उसमें आपको मिल जाएगा। पाठ के आधार पर दादी या स्वामी के स्वभाव, आदतों आदि के बारे में तुम्हें क्या पता चलता है? किसी एक के बारे में दस बारह वाक्य लिखिए कि स्वामी का स्वभाव कैसा था या दादी कैसी थी, क्या क्या करती थी। यहाँ पे आप लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं उसमें, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे कहानी और तुम क स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे। किसी व्यक्ति का रौब किन बातों से पता चलता है? ये सब आपको पाठ में मिल जाएगा। क्या तुम्हारे आसपास कोई रौबदार व्यक्ति है? शब्दों के जरिए उसका खाका खींचो, ठीक है। अगर आपके अगल बगल कोई क्या है रौबदार है तो उसके बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो स्वामीनाथन के दादी के पास बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। स्वामीनाथन अपनी दादी के पास क्या हो रखा था? बहुत खुश और सुरक्षित महसूस कर रहा था। तुम कब सुरक्षित असुरक्षित महसूस करते हो? तुम्हें कब लगता है कि हम सुरक्षित नहीं हैं? अब देखिए, पता करो सब मजिस्ट्रेट कौन होता है? क्या वह पुलिस विभाग में होता है? ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो इनको आज आपने क्या करना है, पाठ के जरिए आप इन क्वेश्चनों के आंसर आपको ढूंढने हैं, ठीक है ना। आप पाठ पढ़िएगा और इनके आंसर आपको इसी में मिल जाएंगे।
फिर यहाँ पे देखिए दादी का बक्सा। उसका दादी, उसका मतलब दादी सामान था। पाँच दरिया, तीन चादरें, लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। अब देखिए वन, दादी अपने बक्से में इलायची, लौंग और सुपारी क्यों रखती होंगी? आपने पाठ में पढ़ा कि दादी अपने बक्से में इलायची, सौंफ इस तरीके की चीज़ें रखती थी, तो क्यों रखती थी? आप ये पाठ में पढ़िएगा। क्या तुम्हारे घर में इनका इस्तेमाल होता है? किस किस तरह से होता है? जो ये लौंग इलायची है, ये क्वेश्चन बना है यहाँ पे कि क्या तुम्हारे घर में इन चीज़ों का इस्तेमाल होता है? होता है तो किस किस तरह से होता है? क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, तांबे के सिक्के बनाने के लिए किस किस धातु का इस्तेमाल किया जाता है? जो तांबे के सिक्के होते हैं वो किस धातु से बनते हैं? और फोर्थ नंबर पे देखिए, सिक्के कौन-कौन सी धातु के बने हो सकते हैं? आप इनके नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये प्रश्न है बच्चों, आज आपने क्या करना है, इनको पाठ पढ़ना है और इन प्रश्नों के उत्तर अपनी जो पाठ में है उनको ढूंढना है और साथ में इनको याद करना है।